Hi everyone, this is Veronica. आज का टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ नए nutrient rich crops and vegetable varieties. यहाँ पे बात की जाएगी पंजाब की, कि Pau university में, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में कौन सी नई वैरायटीज़ बनाई जा रही हैं, किस तरीके से वो यूज़फुल हैं और ज़्यादा न्यूट्रिएंट रिच हैं, उनके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि इस तरह के सवाल एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नई वैरायटीज़ पे स्पेशली बहुत सारे सवाल आते हैं। आपकी कोई भी क्वेरी हो आप उनसे कनेक्ट कर सकते हैं, because I feel together we can make a huge difference. चाहे फेसबुक पे या फिर इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, कहीं पे भी। पीडीएफ जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। अब चलिए ये डिस्कशन शुरू करते हैं। देखिए, पंजाब में बहुत सारे इम्प्रूव्ड क्रॉप एंड वेजिटेबल की वैरायटीज़ जो हैं वो यहाँ से आती हैं, जिनमें न्यूट्रिएंट्स भी ज़्यादा रहते हैं और न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स जो हैं इंडिया की पॉपुलेशन को, उसको वो पूरा करते हैं। अब यहाँ पे देखिए PAU यहाँ पे स्टैंड करता है पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का, क्योंकि ये लोग इस पे वर्क कर रहे हैं। पहले आप रिसर्च का तरीका समझिए। या तो रिसर्च आपके साइंटिस्ट कर रहे हैं, रिसर्चर्स कर रहे हैं बड़ी बड़ी लेबॉर्ट्रीज़ में इंडिया के, और दूसरा जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वहाँ पे जो आपके स्कॉलर्स होते हैं, रिसर्च वहाँ पे भी चलती रहती है। तो इसी तरीके से PAU जो है वन चपाती जो है एक लो पॉलीफिनॉल फिनॉल वाला चपाती यहाँ पे डेवलप किया गया है और इसको आप कह सकते हैं कमर्शियलाइजेशन के लिए जल्दी निकाला जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं और ज़्यादा जो वीट कैंडिडेट्स वैरायटीज़ हैं, ओके, ये वीट ही हुई, और वीट कैंडिडेट वैरायटीज़ जो हैं जिनमें ग्रेन प्रोटीन ज़्यादा है, हाई जिंक है, लो फाइटेट्स हैं। फाइटेट्स क्या होते हैं? एक तरह का केमिकल ग्रुप है जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबिलिटी प्लांट के लिए उसको कम करता है। आप पढ़ सकते हैं chemical group that reduces bioavailability of micronutrients and proteins, तो वो लो होना चाहिए। इस तरह की वैरायटीज़ डेवलप की जा रही हैं। हाई कैरोटिनॉइड्स ये वैरायटी, या फिर हाई एंथोसाइनिन्स ये किसी में हो, इस तरह की वैरायटीज़ जो हैं अलग अलग वेजिटेबल्स की, वीट की यहाँ पे डेवलप की जा रही हैं। इसी तरह से ये वैरायटी है PAU1 चपाती। अब आगे देखिए, अब पंजाब की जो एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी है, जो ग्रोअर्स हैं वहाँ पे, जो फार्मर्स हैं, उनको अभी रिसेंटली इन्होंने 2 carotene rich cherry tomato varieties, टमाटर की 2 वैरायटीज़ जिनमें कैरोटीन है वो डेवलप की हैं, जिनको कहा जा रहा है पंजाब सोना, पंजाब केसर। ओके, पंजाब सोना, ये दो अलग अलग वैरायटीज़ हैं, और पंजाब केसर, और दो वैरायटीज़ हैं ये कैरोटीन रिच हैं, याद रखिएगा। दो हैं एंथोसाइनिन रिच ब्रिंजल, बैंगन की दो वैरायटीज़ डेवलप की हैं जिनको कहा जा रहा है पंजाब रौनक और पंजाब भरपूर। ये दोनों में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ आपको मिलेंगी, यानी टमाटर और बैंगन डेवलप किया गया, एक में कैरोटीन है, एक में एक्स्ट्रा एंथोसाइनिन है। दो दो वैरायटीज़ इनकी डेवलप की हैं और इनके नाम, ये वाला जो यहाँ तक मैं कर रही हूँ उसको बॉक्स बना रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर नोट डाउन कीजिएगा। अब ये जो वैरायटीज़ हैं ये घर में लगाने के लिए, जैसे आपके किचन गार्डन्स होते हैं, टेरेस फार्मिंग होती है, उसके लिए भी बहुत अच्छी है और इनकी 50% प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा है। और इसके बाद आप देख सकते हैं राइस की वाइल्ड राइस एक्सेशन वैरायटीज़ जो हैं हाई ग्रेन प्रोटीन वाले, ये भी ये लोग डेवलप कर रहे हैं, जिनमें high grain iron zinc lines पे ज़्यादा अच्छे से वो डेवलप किए गए हैं। चिक पी के साथ क्रॉस किया है, इंटरस्पेसिफिक स्पीशीज़ क्रॉसेस की जा रही हैं, यानी अलग अलग स्पीशीज़ को क्रॉस करके जो न्यूट्रिएंट वैल्यू है वो इंक्रीज़ की जा रही है। इसको आप जेनेटिकली मॉडिफाइड नहीं बोलेंगे, ये आपके ट्रेडिशनल कंजर्वेशनल मेथड्स हैं जिनसे वैरायटीज़ डेवलप की जाती हैं। अब ये जो वैरायटीज़ हैं इनको Punjab Agricultural University डेवलप कर रही है, किसकी सपोर्ट से? Promotion of university research and scientific excellence, जिसको पर्स कहा जाता है, वो इनको ग्रांट्स प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि किसी भी रिसर्च के लिए आपको पैसा चाहिए होगा, तो ये इनको ग्रांट्स प्रोवाइड कर रहे हैं। Department of science and technology DST grants provide कर रहा है। और इसके बाद बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं सीरियल्स, पल्सेस, वेजिटेबल्स की, वो सब आगे इनका प्लान है, उस पर वर्क किया जाएगा। प्रोटोकॉल्स, लैब में कोई भी चीज़ डेवलप होती है तो एक प्रोटोकॉल बनाया जाता है, नए नए प्रोटोकॉल्स ये लोग डेवलप कर रहे हैं इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंस के लिए, स्पेशली राइस प्लांट में वर्क किया जा रहा है, जो इन्फेक्शन हो जाती है प्लांट्स को वो ना हो, उस पर वर्क किया जा रहा है मॉलिक्यूलर लेवल पे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी जो Punjab Agricultural University इन चीज़ों पे काम कर रही है। पर्स ने भी जो ग्रांट है इनको अलग अलग फेसेस में दी है। पहले फेस में कुछ और काम किया जाएगा, दूसरे फेस में जैसे आप देख सकते हैं फर्स्ट फेस पे प्रोजेक्ट का फोकस रहेगा क्लाइमेट चेंज, क्योंकि बहुत सारा प्लांट को स्ट्रेस हो रहा है, एबायोटिक स्ट्रेसेस हैं। जैसे रिसेंटली मैंने एक वीडियो में कॉफ़ी प्लांटेशन की बात की थी कि अराबिका जो कॉफ़ी है क्लाइमेट चेंज का उस पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है, उसका प्रोडक्टिविटी जो है 50% कम हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे खैर कॉफ़ी की बात नहीं है, Punjab Agricultural University उस पर यहाँ पे काम नहीं करी, बट बहुत सारे आपके हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स हैं जिस पे काम किया जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज का उन पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, उसको कैसे दूर कर सकते हैं, उस पर वर्क किया जा रहा है। ब्रीडिंग प्रोग्राम्स आगे चलाए जाएंगे। अब बात आती है कि हम बोल रहे हैं कि कैरोटीन रिच या फिर एंथोसाइनिन रिच। अभी कैरोटीन क्या होता है और बॉडी के लिए इसका क्या फ़ायदा होता है? यहाँ पे स्पेशली हमारी बॉडी में इंपॉर्टेंट होता है आपका बीटा कैरोटीन। बीटा कैरोटीन एक रेड ऑरेंज कलर का पिगमेंट है जो कि प्लांट्स में पाया जाता है, स्पेशली फ्रूट्स में। अगर आपको स्पेसिफिक एग्जांपल दूँ तो कैरेट, जो गाजर आप खाते हैं, कलरफुल वेजिटेबल्स जो खाते हैं, उसमें बीटा कैरोटीन ज़रूर होता है। अब बीटा कैरोटीन का नाम ग्रीक वर्ड बीटा से आता है, लेटिन कैरोटा यानी कैरेट से आता है। तो आप देख सकते हैं कि कैरेट रूट्स में इसको बीटा कैरोटीन को 1831 में अलग किया गया था, क्रिस्टलाइज किया गया था और नाम कैरोटीन यहाँ पे रखा गया था। ह्यूमन बॉडी क्या करती है, हमारे लिए बीटा कैरोटीन क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि ह्यूमन बॉडी बीटा कैरोटीन को विटामिन ए में कन्वर्ट करती है। विटामिन ए जिसको हम रेटिनॉल बोलते हैं, आपको पता है वो हमारी आंखों के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और भी ह्यूमन बॉडी के लिए, हेल्थ के लिए vitamin A is very important. अब बीटा कैरोटीन को आप कह सकते हो विटामिन ए का प्रिकर्सर है, यानी विटामिन ए किससे बनती है? बीटा कैरोटीन से बनती है। और विटामिन ए हमको हेल्दी स्किन के लिए, हमारी जो म्यूकस मेम्ब्रेन्स होती हैं उसके लिए, इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है विटामिन ए। और आई हेल्थ जो है, विजन जो है, आँख की जो जिसे जैसे हम देखते हैं, साइट जो है हमारी, उसको स्ट्रॉन्ग बनाता है। अब बीटा कैरोटीन जो है वो खुद से एक इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट नहीं है, बल्कि वो कन्वर्ट करता है, विटामिन ए बनाता है, प्रिकर्सर है, इसलिए वो इम्पॉर्टेंट हो जाता है। और ये डिस्कवर हुआ था 1907 में, इसका केमिकल फार्मूला जो है आप देख सकते हैं C40H56। तो आपको काफ़ी सारे खानों से जो कैरोटीन है, बीटा कैरोटीन, वो मिल सकता है। सप्लीमेंट भी आप ले सकते हैं, मार्केट में अलग से सप्लीमेंट भी आता है अगर आपको डाइटरी खाने से इसकी यानी आप पूरा नहीं कर पा रहे हैं। और बॉडी उतना ही बीटा कैरोटीन को विटामिन ए में कन्वर्ट करेगी जितना ज़रूरत होगा बॉडी को। तो आप देख सकते हैं बीटा कैरोटीन का एक और बेनिफिट है, ये एक एंटीऑक्सीडेंट्स है। एंटीऑक्सीडेंट बीटा कैरोटीन, वैसे तो बहुत सारे कैरोटीनॉइड्स हैं, सभी एंटीऑक्सीडेंट हैं, और beta carotene being a carotenoid ये एंटीऑक्सीडेंट है। अब एंटीऑक्सीडेंट आप सब लोग बोलते हैं ग्रीन टी पीजिए, ये एंटीऑक्सीडेंट है, बट एंटीऑक्सीडेंट का क्या फ़ायदा होता है? देखिए एंटीऑक्सीडेंट क्या होता है, ये जो कुछ मॉलिक्यूल्स हैं उनकी ऑक्सीडेशन को हमारी बॉडी में रोकता है, फ्री रेडिकल बनने से रोकता है। क्योंकि अगर ऑक्सीडेशन हो गई, ये फ्री रेडिकल बन गए, ये हमारे सेल्स को बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं, जिससे एजिंग होती है। और बहुत सारे ये जो फ्री रेडिकल्स हैं क्रोनिक इलनेस ह्यूमन बॉडी में करते हैं, और ये फ्री रेडिकल्स बनना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। तो ये एंटीऑक्सीडेंट हमारी बॉडी को फ्री रेडिकल से बचाता है, मॉलिक्यूल्स की ऑक्सीडेशन होने से रोकता है। अब आप देख सकते हैं एक और फ़ायदा है बीटा कैरोटीन का, ये जो कॉग्निटिव डिक्लाइन होता है यूजुअली मेन में देखा जाता है, किसी में भी हो सकता है, हमको सोचने समझने की शक्ति कम हो जाती है, उस चीज़ को ये रोकता है। यहाँ पे देखिए एक सर्वे बोलता है जो लोग specially men beta carotene supplements ले रहे हैं 15 से ज़्यादा साल के लिए, क्योंकि कुछ एज के बाद हमें कुछ सप्लीमेंट्स लेना शुरू करना पड़ता है, तो उनमें कॉग्निटिव डिक्लाइन कम होता है। तो अल्टीमेटली आप कह सकते हैं कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को ये बनाए रखता है। और रिसर्च ये भी कहता है कि बीटा कैरोटीन हमारे लंग हेल्थ के लिए भी अच्छा है। कुछ रिसर्च पेपर्स बोलते हैं कि नहीं फ़र्क पड़ता, बट यूजुअली कहते हैं लंग्स के लिए भी अच्छा है। तो कोविड के टाइम पे आप देखिए बीटा कैरोटीन is good, गाजर आपको खानी चाहिए। विटामिन ए जो है which the body creates from beta carotene, ये लंग्स को अच्छे से काम करने में हेल्प करती है। और जो लोग बहुत बीटा कैरोटीन खाते हैं उनको बहुत सारे कैंसर्स का रिस्क भी कम रहता है। और लास्ट मैंने आपको बताया था हमारी आई हेल्थ के लिए इम्पॉर्टेंट है। बीटा कैरोटीन आई हेल्थ को प्रमोट करता है। बहुत सारी बीमारियां एज रिलेटेड जो होती हैं, और जैसे आपका macular age related macular degeneration AMD होता है, विजन लॉस होता है, एज के साथ साथ नज़र कम होती जाती है, उन चीज़ों को ये प्रिवेंट करता है, डिले करता है। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये ओके, ये चीज़ मैक्यूलर का मैंने आपको बोल दिया, 35% रिस्क आप कह सकते हैं ये कम करता है। और जैसे मैंने बताया कुछ कैंसर्स को होने से भी प्रिवेंट करता है, जैसे कि आपका प्री मेनोपॉजल ब्रेस्ट कैंसर हो गया, लंग कैंसर हो गया, पैनक्रियाटिक कैंसर हो गया, उसको होने से ये रोकता है। अब कौन से ऐसे फूड्स हैं जो beta carotene, they are rich in beta carotene, तो आप देख सकते हैं जितने भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, केल एंड स्पिनैक हो गया, पालक आपको खानी चाहिए अगर आपको विटामिन ए चाहिए, sweet potatoes, carrots, broccoli, butternut squash, cantaloupe, red and yellow peppers और एप्रिकॉट्स, ये सब में बीटा कैरोटीन होता है। अल्टीमेटली आपका विटामिन ए अच्छे से बनेगा। और दूसरा जो वैरायटी उन्होंने बनाया, मैंने आपको कहा ब्रिंजल का, एंथोसायनिन उनमें पाया जाता है। एंथोसायनिन क्या होता है? ये एक तरह का फ्लेवेनॉइड है। इसके भी एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट्स होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट्स मैं आपको बता चुकी हूँ, बहुत सारे खानों में ये पाया जाता है। ये यूजुअली एंथोसायनिन जैसे कैरोटीन जो है वो ऑरेंजिश रेड कलर देता है, तो एंथोसायनिन आपका पर्पल, रेड और पर्पल कलर देता है। ब्लू प्लांट्स जो होंगे वो रिच कलरिंग रहती है उनकी जिनमें एंथोसायनिन होगा। और ये भी फ्री रेडिकल्स के खिलाफ लड़ता है, एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटी वायरल है, एंटी कैंसर बेनिफिट्स एंथोसायनिन के देखे गए हैं। तो आप देख सकते हैं कितने सारे इसके बेनिफिट्स हैं। बहुत सारी हर्बल मेडिसिन्स हैं उनमें इसको यूज़ किया जाता है। बहुत सारी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए, ब्लड वेसल्स, कोई कंडीशन अगर ब्लड वेसल्स को लेके हो रही है उसको ट्रीट करने के लिए ये अच्छा माना जाता है। वेन्स की कोई प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर, डायबिटिक जो लोग रहते हैं वो एंथोसायनिन रिच प्रोडक्ट्स खाते हैं। बेनिफिट्स इसका यही होगा कि आपके हार्ट की हेल्थ इससे अच्छी रहती है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम अच्छे रहते हैं। ये रिपोर्ट न्यूट्रिशन रिव्यूज़ में पब्लिश हुई थी। Cholesterol levels, blood sugar level आपका इम्प्रूव होता है और आपका मेटाबॉलिज्म अच्छा रहता है और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो है, जो हार्ट डिजीज़ेस जिसकी वजह से रहती हैं, ये उसको भी कंट्रोल में रखता है एंथोसायनिन। और कैंसर, जैसे मैंने कहा, बहुत सारी पेपर्स हैं जो बोलता है कि कैंसर के खिलाफ भी प्रिवेंट करता है, ब्रेस्ट कैंसर स्पेशली। और आप देख सकते हैं फाइटोथेरेपी रिसर्च 2010 स्टडी जो है वहाँ पे ये पब्लिश हुआ है, ब्रेस्ट कैंसर सेल्स की ग्रोथ को ये इनहिबिट करता है।
और इसके बाद बहुत सारे आपके न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं, जैसे अल्जाइमर आपने सुना होगा, अल्जाइमर डिजीज़, डिमेंशिया, इसमें इंसान की जो याददाश्त है वो कमज़ोर होने लगती है, कॉग्निटिव एबिलिटीज़ कम होने लगती हैं, ये उसको रोकता है, प्रिवेंट करता है, मेमोरी इंप्रूव करता है। फिर विजन लॉस और ओबेसिटी से भी, मोटापे से भी लोगों को बचाता है। अब कौन से प्रोडक्ट्स हैं या फिर वेजिटेबल्स, फ्रूट्स हैं जो आप खा सकते हैं एंथोसाइनिन के लिए? बेरीज़ हो गई, ब्लूबेरीज़ आपने देखी होंगे, बहुत लोग जो जिम जाते हैं उनको इसके बारे में पता होगा, ब्लैक करंट हो गया, एल्डर बेरीज़ हो गई, बहुत सारी बेरीज़ में एक्चुअली ये पाया जाता है, cranberries, blueberries, blackberries, black currants, okay, raspberries, strawberries, उन सब में ये पाया जाता है। रेड पर्पल ग्रेप्स, चेरीज़, अनार आप खाते हैं, अनार के जूस में आपको ये मिलेगा, रेड वाइन में होता है, एग प्लांट्स जैसे कि ब्लैक प्लम्स और ब्लड ऑरेंजेस, इन सब में एंथोसाइनिन पाया जाता है। I hope ये टॉपिक आपका क्लियर है। यहाँ पे हमने शुरू किया कि Punjab Agricultural University कौन कौन सी वैरायटीज़ बना रही है, और स्पेशली हमने दो टमाटो की वैरायटीज़ कैरोटीन रिच जो हैं और दो आपकी ब्रिंजल की वैरायटीज़ जो एंथोसाइनिन रिच हैं उनको डेवलप किया गया है। कैरोटीन, बीटा कैरोटीन और एंथोसाइनिन क्या है और इनके क्या बेनिफिट्स हैं, ये सब हमने डिस्कस किया। कोई भी क्वेरी हो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए, हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए कोर्सेज़ की जानकारी के लिए। Thank you so much.